AVADH COMPUTER CENTRE की आज की क्लास में आप सभी छात्रों का स्वागत है। जैसा कि पिछले ट्यूटोरियल में आप सभी को नोटपैड के बारे में बताया गया था, जहां पे हमने आपको edit menu, format menu, view menu और हेल्प मेनू के बारे में विस्तार से बताया था। आज की क्लास में हम आपको विंडोज एसेसरीज के एक नए एप्लीकेशन, नया भाग जो उसका है, नया पार्ट है, वो है वर्डपैड। तो हम वर्डपैड के बारे में आज की क्लास में हम बताएंगे। वर्डपैड क्या है, इसका एक्सटेंशन क्या है, कैसे ओपन करते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में आज की क्लास में हम बताएंगे। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। तो वर्डपैड क्या है? वर्डपैड विंडोज एसेसरीज का ही एक भाग है। वर्डपैड क्या है? विंडोज एसेसरीज का ही एक भाग है और इसका प्रयोग टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को बनाने और एडिट करने में किया जाता है। जैसा कि नोटपैड के बारे में भी आपको बताया गया था कि उसका प्रयोग नया डॉक्यूमेंट बनाना हो या पहले से मौजूद डॉक्यूमेंट हो, उसमें हम एडिटिंग करने के लिए उसका प्रयोग करते हैं, तो वैसे इसका भी यूज किया जाता है। वर्डपैड में आप अक्षर को बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन कर सकते हैं। नोटपैड में आपको ये सुविधा नहीं मिलती थी कि हम किसी टेक्स्ट को बोल्ड कर पाएं, इटैलिक कर पाएं, अंडरलाइन कर पाएं, लेकिन आप वर्डपैड में टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक कर सकते हैं या अंडरलाइन कर सकते हैं। टेक्स्ट का कलर भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे हम अलग-अलग टेक्स्ट को अलग-अलग कलर में लिख सकते हैं। वर्डपैड में आप पिक्चर, पेन ड्राइंग तथा ऑब्जेक्ट फाइल भी इंसर्ट कर सकते हैं। नोटपैड में हम कोई पिक्चर नहीं इंसर्ट कर सकते थे, कोई ऑब्जेक्ट फाइल नहीं इंसर्ट कर सकते। यहाँ पे हम कोई फोटो भी इंसर्ट कर सकते हैं, कोई ड्राइंग भी कर सकते हैं, ड्राइंग बनाना चाहे, या कोई ऑब्जेक्ट भी इंसर्ट कर सकते हैं। नोटपैड का file extension name dot T X T था। क्या था? डॉट टी एक्स टी था। और जबकि वर्डपैड का file extension name dot R T F है। क्या है? डॉट आर टी एफ है। यहाँ पे थोड़ा गलत लिखा है, यहाँ पे क्या होगा? आर टी एफ होगा, रिच टेक्स्ट फॉर्मेटिंग होगा। क्या होगा? Rich text formatting R T F. अब वर्डपैड को हम कैसे ओपन करेंगे? वर्डपैड को कैसे ओपन करेंगे? तो जैसे कि नोटपैड को बताया गया था, सेम वही तरीका है कि आपको स्टार्ट बटन पे जाना है, ठीक, ऑल प्रोग्राम में जाना है। ऑल प्रोग्राम के बाद आपको एसेसरीज में जाना है। अगर आपका विंडो टेन है तो विंडोज एसेसरीज में जाना है। वहां पे आपको नोटपैड, वर्डपैड, पेंट ऐसे मिलते हैं, तो वहां पे आपको वर्डपैड पे क्लिक कर देना है। दूसरा तरीका है कि आप विंडो की के साथ आर प्रेस करें, विंडो की के साथ आर प्रेस करें और ये रन डायलॉग बॉक्स आएगा। यहाँ पे आपको टाइप कर देना है वर्डपैड। क्या टाइप कर देना है? वर्डपैड टाइप कर देना है और उसके बाद ओके पर क्लिक कर देना है या इंटर बटन दबाना है। हमारा जो वर्डपैड है वो ओपन हो जाएगा। तीसरा तरीका है कि अगर आपके डेस्कटॉप स्क्रीन पर वर्डपैड का आइकन बना है तो वहां पे डबल क्लिक करके भी हम उसको ओपन कर सकते हैं। तो ये जो है तरीके हैं वर्डपैड को ओपन करने का। तो चलिए हम वर्डपैड को ओपन करके भी देख लेते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट बटन पर क्लिक करते हैं, फिर हम क्या करेंगे, इसको स्क्रॉल करेंगे।
और यहाँ पे अगर हम नीचे जाएंगे तो हमको क्या मिलेगा, विंडोज एसेसरीज मिलेगा। क्या मिलेगा? विंडोज एसेसरीज। और इसमें हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे नीचे हमको वर्डपैड मिलता है। इस पे हमको क्लिक करना है और हमारा वर्डपैड ऐसे ओपन हो जाएगा। हम इसको क्लोज कर देते हैं और अगर हम रन डायलॉग बॉक्स के द्वारा ओपन करना चाहें तो विंडो के साथ हम आर प्रेस करेंगे, विंडो के साथ आर प्रेस करेंगे, इस तरह का डायलॉग बॉक्स आएगा। अभी हमने आपको नोटपैड ओपन करना बताया था पिछले क्लास में। यहाँ पे अब हमको क्या टाइप कर देना है, वर्डपैड टाइप कर देना है। ध्यान रहे वर्डपैड में आपको स्पेस नहीं देना है, नहीं तो आप वर्ड को अलग कर दो, पैड को अलग कर दो, तो ये जो है नहीं ओपन होगा। वर्डपैड एक में रहेगा। इसके बाद आप ओके पर क्लिक करेंगे तो आपका वर्डपैड ओपन हो जाएगा। समझ में आया? या जो है आप यहाँ सर्च बॉक्स है, ठीक है, इस पे भी क्लिक करके आप वर्डपैड टाइप करके ओपन कर सकते हैं। हम वर्डपैड लिखते हैं, यहाँ पे आ जाता है, हम ऐसे इंटर कर देंगे सीधा सा और हमारा वर्डपैड ओपन हो जाएगा। समझ में आ गया? अब अगर हम यहाँ पे देखें, हमारा वर्डपैड जब ओपन होता है तो यहाँ पे नोटपैड की तरह यहाँ भी सबसे ऊपर हमको टाइटल बार मिलता है। क्या मिलता है? टाइटल बार। तो सबसे ऊपर वाली जो पट्टी है टाइटल बार है, और टाइटल बार में ही अगर हम देखें तो यहाँ पे हमको क्विक एक्सेस टूल बार मिलता है। क्या मिलता है? Quick access tool bar. ये जो टूल बार है इसको हम क्विक एक्सेस टूल बार कहते हैं। हम चलिए लिखकर बता देते हैं आपको। ये जो एरिया आप देख रहे हैं ये क्विक एक्सेस टूल बार है, ठीक। अब यहां पे हमको दो टैब मिल जाते हैं। कितने टैब मिलते हैं? दो टैब मिलते हैं। इसको हम टैब कहते हैं। क्या कहते हैं? टैब, होम टैब और व्यू टैब। ये हमारा क्या है? फाइल मेनू है। ये क्या है? फाइल मेनू है। ये जो बटन है ये हमारा फाइल मेनू है। और इसके बाद ये जो है, जो पट्टी आप देख रहे हैं, ये जो पट्टी आप देख रहे हैं पूरा, इसको हम कहते हैं रिबन। क्या कहते हैं? रिबन कहते हैं। यहां पे ये हमको मिल जाता है रूलर। क्या मिलता है? रूलर। यहां पे नीचे जो पट्टी है ये जो पट्टी है ये हमारा क्या है, स्टेटस बार है। क्या है? स्टेटस बार। अभी यहाँ पे स्क्रॉल बार आपको नहीं मिल रहा है पेज को ऊपर नीचे करने के लिए, लेकिन अब यहाँ पे देखेंगे तो स्क्रॉल बार भी आपको मिल गया है। यहाँ पे यहाँ पे जब तक ये रहेगा तब तक फ्रीज रहेगा, इसलिए यहाँ पे स्क्रॉल बार आपको नहीं दिखेगा। इसको अभी हम क्लोज करेंगे तो आएगा। अब यहाँ पे हमको बटन मिल जाते हैं, minimise button, maximise button, restore button और क्लोज बटन। यहाँ पे आपको पता है दो काम करता है ये, मैक्सिमाइज और रिस्टोर का, और यहाँ से हम इसको क्लोज कर सकते हैं। तो ये है हमारे वर्डपैड का जो है विंडो परिचय, ठीक है, कहाँ पे क्या होता है। हम इसको हटा देते हैं और अब अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाता है स्क्रॉल बार, मतलब हम पेज को ऊपर नीचे यहाँ से कर सकते हैं। समझ में आ गया? तो इस तरह से हमारा वर्डपैड ओपन होता है। और कहाँ पे क्या है हमने आपको बताया। यहाँ पे ये फाइल मेनू है, इस पे क्लिक करते हैं तो ये मेनू हमारा खुल जाता है। लेकिन यहाँ पे edit menu, view menu, help menu नहीं है, जैसा कि आपने नोटपैड में देखा। यहाँ पे हमको उसकी जगह पे टैब मिल जाता है। क्या मिलता है? टैब। जैसे वहां पे कट कॉपी पेस्ट आपको एडिट मेनू में मिला था, फाइंड रिप्लेस कहाँ मिला था? एडिट मेनू मिला था। यहाँ पे आपको होम टैब में कट कॉपी पेस्ट मिल जाएगा, ठीक है। आप देखेंगे यहाँ पे फाइंड रिप्लेस सेलेक्ट, ये सब आपको यहाँ पे होम टैब में मिलता है। जब हम व्यू पे क्लिक करेंगे तो व्यू का रिबन ओपन हो जाएगा। ये व्यू का रिबन ओपन हो गया। यहाँ पे दूसरे टूल बार है, होम पे क्लिक करेंगे तो हमको दूसरे टूल बार मिलेंगे। ये जो रिबन है इसको आप हाइड कर सकते हो, शो कर सकते हो। आप चाहें तो यहाँ पे अगर आप देखें छोटी सी बटन है, इस पे क्लिक करेंगे तो आपका जो रिबन है वो हाइड हो जाएगा। आप लोग काम करते होंगे कभी कभी गायब हो जाता है, ठीक। इसको लाना है, पुनः हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे शॉर्टकट की भी दिया है कंट्रोल प्लस एफ वन, तो इसके द्वारा भी हम इसको हाइड या शो कर सकते हैं, या यहीं पे क्लिक कर दें तो भी हमारा रिबन आ जाएगा। अगर आप विंडोज सेवन यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे ये बटन आपको नहीं मिलेगा। जब अगर आप विंडोज सेवन चला रहे हैं तो वहां पे ये बटन नहीं मिलेगा। वहां पे अगर इसको हाइड शो करना है तो आपको क्या करना है, आपको ये जो होम टैब और व्यू टैब वाली पट्टी मिलती है, यहीं पे आपको राइट क्लिक कर देना है। इस, इस पट्टी पे आपको क्या करना है, राइट क्लिक करना है।
और इस तरह से यहाँ पे मिनिमाइज द रिबन का ऑप्शन आता है। क्या आता है? मिनिमाइज द रिबन. हम इस पर क्लिक करेंगे, हमारा रिबन मिनिमाइज हो जाएगा। फिर से लाना है तो हम क्या करेंगे, यहीं पे इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ मिनिमाइज द रिबन पे क्लिक करेंगे तो आ जाएगा। ध्यान रखना, ये जो पट्टी टाइटल बार के नीचे वाली जो पट्टी है उसमें हमको राइट क्लिक करना। या अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्विक एक्सेस टूल बार है, इसका काम है क्विक मतलब जल्दी से कोई टूल बार एक्सेस करना हो। जैसे अभी सेव करने के लिए हमको क्या करना होता है, फाइल में जाते हैं तो यहाँ पे सेव हमको मिलता है। हम चाहें तो ये सेव का जो बटन है यहाँ क्विक एक्सेस टूल बार में जोड़ जोड़ दे। अब इसको जोड़ने के लिए क्या करना होगा, यहाँ पे आप देख रहे होंगे छोटी सी बटन है, ठीक, इस पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे तीन टिक लगा है, चार पे new, send in email, undo और रीडू। तो ये चार टूल यहाँ पे हमको दिखाई देते हैं। यहाँ पे टूल बार में हमको चार ये दिखाई देते हैं। हम चाहते हैं कि हमको सेंड इन ईमेल की जरूरत नहीं है, ये वाला आइकन यहाँ से हटाना है तो इस पर क्लिक करेंगे, वो आइकन वहां से हट जाएगा। हमको सेव की जरूरत है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, सेव पर क्लिक करेंगे तो सेव का जो है बटन यहाँ पे आ गया। अब जब हमको इस डॉक्यूमेंट को सेव करना होगा तो हम हम जो है यहाँ फाइल में जाके सेव नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट चाहें तो यहीं पे क्लिक कर दें, सेव का डायलॉग बॉक्स आएगा और हम यहाँ पे इसको नाम देकर सेव कर सकते हैं। तो क्विक मतलब जल्दी से हम सेव वाले बटन को एक्सेस कर सकते हैं यहाँ से। इसी तरह आपको और भी बटन जोड़ना है तो यहाँ पे आप जाएंगे और यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू का आपको चाहिए, क्विक प्रिंट का चाहिए, ठीक है, ऐसे और बटन चाहिए तो आप प्रिंट प्रीव्यू का लेना चाहते हैं, इस पर क्लिक करिएगा, यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू का बटन जुड़ जाएगा। हटाना है किसी बटन को, राइट क्लिक करिएगा, उस बटन पे क्लिक कर दीजिएगा, उस ऑप्शन पे, वो बटन वहां से हट जाएगा। अब यहां भी हमको ऑप्शन मिलता है कि ये जो क्विक एक्सेस टूल बार है ऊपर की बजाय यहाँ रिबन के नीचे करना चाहें तो शो बिलो दी रिबन का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करोगे तो वो जो टूल बार है वहां से क्विक एक्सेस टूल बार नीचे आ जाएगा। पुनः इसको ऊपर ले जाना है, ये जो टूल बार है तो इस पर क्लिक करिएगा और क्लिक करने के बाद आपको शो एबव रिबन करना है तो फिर से ये टाइटल बार में चला जाएगा। और यहां से भी हम इस रिबन को हाइड करना चाहें, मतलब मिनिमाइज करना चाहें तो यहां से भी मिनिमाइज कर सकते हैं और फिर से यहां पे क्लिक करके मिनिमाइज द रिबन पे क्लिक करेंगे तो फिर से ये शो कर जाएगा। क्लियर हुआ? तो इस तरह से आप जो है वर्डपैड को ओपन कर सकते हैं और इसका जो है जो भी सेटिंग है वो कर सकते हैं। तो आज की क्लास में इतना ही रहेगा। अगली क्लास में हम आपको वर्डपैड के फाइल मेनू बार के बारे में और होम टैब के बारे में बताएंगे। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।